नमस्कार, sunnice news देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ सलोनी सरीन। चलिए नजर डालते हैं देश भर की खबरों पर। उत्तर प्रदेश में 2022 में होने वाले विधानसभा चुनाव में अपनी दमदार मौजूदगी दर्ज करने के प्रयास में लगी कांग्रेस ने शनिवार को प्रदेश के तीन जिलों से कांग्रेस प्रतिज्ञा यात्रा को रवाना किया। नौ दिन ये तीनों यात्राएं 27 जिले में पहुंचेंगी। बाराबंकी में प्रतिज्ञा यात्रा को हरी झंडी दिखाने के बाद पार्टी की राष्ट्रीय महासचिव priyanka gandhi ने बड़ी घोषणाएं की हैं। उन्होंने कहा कि 2022 में हमारी पार्टी की सरकार बनने पर किसानों का सारा कर्ज माफ कर दिया जाएगा। इसके साथ ही 20 लाख लोगों को सरकारी नौकरी दी जाएगी। कांग्रेस विधानसभा चुनाव में महिलाओं के लिए पहले ही 40% सीट आरक्षित कर चुकी है। इसके साथ ही इंटर पास छात्राओं को स्मार्टफोन और ग्रेजुएट छात्राओं को स्कूटी दी जाएगी। कांग्रेस की सरकार बनने पर गेहूं व धान का मूल्य पच्चीस पच्चीस सौ रुपये तथा गन्ने का चार सौ रुपये प्रति क्विंटल रखा जाएगा। इसके साथ ही सरकार बनने पर गरीबों को पच्चीस पच्चीस हजार रुपए की मदद और सबका बिजली बिल हाफ तथा कोरोना काल का बिल माफ होगा। जम्मू कश्मीर दौरे पर पहुंचे गृह मंत्री अमित शाह के आने से घाटी में राजनीतिक माहौल गर्मा गया है। गृह मंत्री की बैठक का दौरा तो शुरू हो ही गया है और कई विकास योजनाओं का भी शिलान्यास किया जा रहा है, लेकिन पूर्व सीएम और पीडीपी प्रमुख Mehbooba Mufti को इस दौरे से कोई उम्मीद नहीं है। उनकी नज़रों में सिर्फ सब कुछ समान दिखने का नाटक चल रहा है, लेकिन वास्तविकता इससे काफ़ी अलग है। Mehbooba Mufti ने कहा है कि शाह के दौरे से पहले 700 सिविलियंस को डिटेन किया गया है। कई अपराधियों को कश्मीर की बाहर की जेलों में शिफ्ट किया गया है। ऐसे कदम तनाव को और ज़्यादा बढ़ावा देने का काम करते हैं। सब कुछ समान दिखने की कोशिश लगातार हो रही है, लेकिन असल सच्चाई को सभी लोग दबाना चाहते हैं। उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार ने रामनगरी अयोध्या में एक और काम किया है। भव्य राम मंदिर निर्माण के नींव का काम पूरा होते ही अब प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार ने faizabad जंक्शन रेलवे स्टेशन का नाम बदल दिया है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने faizabad जंक्शन रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर अब adhoya cantt रखने का फैसला किया है। मुख्यमंत्री कार्यालय से इसका आदेश भी दे दिया गया है। आपको बता दें, योगी आदित्यनाथ सरकार ने इससे पहले साल 2018 में faizabad का नाम अयोध्या जनपद करने की घोषणा की थी। राजधानी दिल्ली समेत देश के कई हिस्सों में पिछले दिनों हुई भारी बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में भारी बारिश के चलते जान माल का नुकसान हुआ है। देश के कई राज्यों में एक बार फिर से मौसम के बदलने की संभावना जताई जा रही है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग यानी IMD ने पश्चिमी राजस्थान, पंजाब, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। इस दौरान मैदानी क्षेत्रों में गरज के साथ भारी बारिश और पहाड़ी क्षेत्रों में बर्फबारी से तैयार रहने की चेतावनी दी गई है। मौसम विभाग द्वारा जम्मू कश्मीर, लद्दाख और हिमाचल प्रदेश में स्थानों पर भारी बारिश या बर्फबारी की संभावना जताई जा रही है।
तो वहीं इसके बाद शनिवार को इन पहाड़ी क्षेत्रों में हल्की बर्फबारी भी देखने को मिली है। एक बार फिर से तेल की कीमतें आसमान छू रही हैं। पेट्रोल डीजल के भाव में लगातार हो रहे इजाफे का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। तेल विपणन कंपनियों ने आज यानी 23 अक्टूबर को लगातार चौथे दिन पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ाए हैं। आपको बता दें, पिछले दो बार से तेल की कीमतों में 35-35 पैसे की बढ़ोतरी हुई है। आज फिर से करीब 35 पैसे का इजाफा हुआ है। अब दिल्ली में पेट्रोल की कीमत रिकॉर्ड एक सौ सात दशमलव दो चार रुपये प्रति लीटर और मुंबई में एक सौ तेरह दशमलव एक दो रुपये प्रति लीटर हो गई है। वहीं देश की आर्थिक राजधानी मुंबई में डीजल अब एक सौ चार रुपये प्रति लीटर मिल रहा है, जबकि राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में डीजल की कीमत पचानवे दशमलव नौ सात रुपये प्रति लीटर है। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। ऐसी और वीडियोस के लिए जुड़े रहे मेरे साथ और देखते रहिए sunnice news. साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।